दोस्तों पेट के प्रोग्लम है तो ये पांच बीमारी से आप अपने को मचा लो क्योंकि आज कल जो बीमारी चल रही है वो बहुत ही भ्यानब चल रही है तो चलिए इस कमाल की वीडियो को हम अभी अवर इसी वक्त सुरू करते हैं सवाल नमबर एक गूर किस मौसम में खाने से पीट साफ रहता है और किस मौसम में खाने से बीमारी हो जाती है दोस्तों नहीं जाते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों इसका सही अंसर है जारी के मौसम में खाने से गूर किर्नी के साथ फेफरा भी साफ हो जाती है और सुन्दर हो जाती है हमेशा के लिए और कर्मी के मौसम में खाने से बहुत बीमारी पैदा होती है सवाल नमबर दू, घी किसको खाने से लाकवा मार देता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा कि आप तक जनकारी पहुंचती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है जिस आदमी के सरीर में ज्यादा गर्मी लगती हो उसको नमक और घी या दूढ की छाली गर्मी के मौसम में बिलकुल नहीं खाना चाहिए नहीं तो लाकवा या फालिस तुरंत मार सकता है सवाल नमबर तीन जर्सी गाय का दूढ खाने से किस अंग में फलेडिया की बिमारी हो जाती है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्तों चलूब कर देना दोस्तों इसका सही अंसर है जर्सी गाय का दूढ खाने से दो बिमारी होती है बायां अंग में फलेरिया की विमारी होती है और बायां अंग में फारलिस्ट भी मार सकती है इसलिए दोस्तों जरसी गाय का दूद जो है वो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए कभी भी अगर दूद खाना है तो देशी गाय का दूद खाएं दोस्तों सवाल नमबर चार किस घर के परिवार के लोगों को लगवा या फालिस्क वीमारी हो जाती है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्स्राइब चरूर करें दोस्तों इसका सही अंसर है जिस घर में सबजी में लहसुन नहीं लोग डाल कर खाते हैं उन परिवार के लोगों को ही लाकवा मारने का समावना बना रहता है दोस्तों महंगाई के हिसाब से लोग सोचते हैं कि लहसुन न खर दाएं इसलिए दोस्तों लाकवा की फालिस की बिमारी हो जाती है इसलिए दोस्तों सबजी में जो है ओ दो चार कली लहसुन जो है हर मौसम में और प्याज दो चीज जरूर डालना चाहिए सवाल नमबर पांच सुबह जीन को दो या तीन बार लेटिंग लगता हो उनको ज्यादा क्या खाना चाहिए दोस्तों नहीं जाते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब चरूर करें दोस्तों इसका सही अंसर है जीन लोगों को सुबह में 2-3 बार लेटिंग लगती है हर मौसम में यानि गर्मी के मौसम में तो दोस्तों उनको भाद खुब खाना चाहिए और हापता में 2-3 बार खेचरी चरूर खाना चाहिए क्यावकि वो जो बिमारी होती है वो लिबबर के कमजोर की कारण होती है इसलिए दोस्तों भात या खेचरी खूब खाएं गर्मी के मौसम में रोटी जो है वो बहुत ही कम खाएं और दोस्तों पेट खराब हो जाए कभी भी तो एक चमच चीनी जरूर खा लें कर दो दो कर दो क्यदाएं